बूर्णिंग गाईज वेलकम बैक तो दे शैनल और भाई एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है आज की वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है भाई एक भाई को मैंने पांच कभूतर गिफ्ट में दिये थे तो भाई उस टाइम तो वीडियो बनानी पाया लेकिन आज वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि वो कभूतरों को वापिस लेके आया है भाई अब देखते हैं कभूतरों की क्या आलत है और कितने कभूतर है उनसे पूछेंगे कभूतर वापिस क्यों लेके आयो भाई क्योंकि मैंने कोई पैसा नी लिया कुछ नी लिया बलकि ये भाई कह रहा है कि तीन कबुतर भाग गए थे और दो कबुतर बचे हैं आप देखते हैं कौन-कौन से कबुतर ये वापस लाया है और कौन से भगाया है तो इससे ही बात करते हैं चलो भाई वीडियो को शुरू क इधर देखना भाई क्यों लाया कभूतर वापिस हैं यह बहुत सर्मावी रहा है और इसे रख दिया तेला अरे यार तेला तो उठा ले बारिस में पानी भीग रहा है और यह मेरी बीटिया है भाई इसकी व्याद चुटती है तो भाई यह बाई कह रहा है कि मुझे पढ़ा बाई के लिए टाइम नहीं मिलता और वे से भी है बाहर जा रहा है क्रूछेद्र क्योंकि फंडताई की पढ़ाई करता है तो भाई दिखा कौन-कौन से वापिस लाया है कौन-कौन से भगाई है कौन सा जोड़ा इसमें एकी जोड़ा बता रहा है कौन सा जोड़ा तो वाई कबुटर छोड़ दिया इसने कैं देख उसके पैर में क्या हो रहा पैर में भर निकल जाने तो भाई यह हमारा कबुटर एक महीने होगा वाई ज्यादा कितने टाइम होगा लगबग एक महीने से ज्यादा हो गया क्योंकि तीन पांच बुद्वार निकल ये पांच बुद्वार हमने एक बुद्वजार की वीडियो बनाई थी तो भाई जिस दिन पहली वीडियो डाली थी उस दिन इस भाई को पांच कबुतर दिये थे एक हरा था और एक मकोया था बिल्कुल सफेज चिट्टा और एक कभुतरी का सोग कर रहा हुआ है अरे यार पूँच मूँच सब किसी यह देखा वाई भाई क्या हाल कर रखा है कभुतर होगा बहुत बुरा हाल कर दिया यार तुने तो भई और भई कबूतर देख लो भई एक सवा महीने बाद यानि पांच हपते बाद घर आया है और कबूतर ने अपनी छत पैचान ली यार बड़ा नजरगा पका है मत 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 चेड़ अभी मत चेड़ कभी भाग जाए देखते हैं कबूतर की क्या एक्टिविटी है इधर आजा इधर आजाओ भई और भई कबूतरों ने सायद दोनों कबूतरों ने अपनी छत पैचान ली कबूतर ये नजरगा बहुत पका कबूतर था भई था क्या अभी भी है मैंने इस भई को इसलिए दिया था और बहुत अच्छी उड़ान का कबूतर है मेरे यहां चार साड़े चार घंटे उड़ रहा था भई कबूतर ने पैचान ली भई जंगे है ना है लग तो रहा है सही कबूतरी का क्या गरे है भाई कबूतरी की तो भाई परपटाई करनी पड़ेगी इसकी पूंच वगएरा सब कुछ उखेडनी पड़ेगी च्योंकि बिमार सी लग रही है देखने में और भाई मुझे स्वस्त कबूतर घूमते फिरते और देखने में अच्छे होने चाहि अरे वाँ देखिये भी उपर बैठ ली थी तो भाई मुझे लगता है कबूतर ने पूरी तरह से पूरे जोड़े ने हमारी च्छत को पहचान लिया एक सवा महीने बाद यार कमाल की बात है और यह हमारे कबूतर है भाई को सौंक तो बहुत है लेकिन बस घर वालों की चाल भाई बारिस का मोसम हो रहा है आज हमारे यहां बहुत बारिस का मोसम है भाई मोसम खराब है और रात काफी बारिस हुई है और इसलिए मैंने बहुत अच्छी तरह से धकूंद के रख़खे थे कबूतर और भाई ने चट पर आते ही सब घटा दिये क्यारा है पकड़ा था वह भी दिखा देता हूं आपको यह बच्चा पकड़ा था कल इसकी वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि बस पकड़ने में पूरा टाइम निकाल दिया चलो ठीक है बाई इस वीडियो में इतना है मिलते हैं आप से एक लिडियो में तब तक के लिए गुर्भा टेक के लिए